तो जानी ना तलवार की धार से ना गोलियों की बौछार से हम सोठों के साथ खड़े हुए हैं, क्योंकि यहाँ है हम एक गांव में। आज जानी पहले तो हम ये बताना चाहेंगे कि हमारे छोटे भाई लोग आ, कलाकार हैं और ये जब अपनी कलाकारी दिखाते हैं तो अच्छे अच्छे आ, देखते रह जाते हैं, जानी देखते रह जाते हैं।
सोचिए अगर ऐसा ही माहौल अगर क्रिएट हो और गैस भरवाने के लिए महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है और गैस को भरवाने के लिए अगर प्राण साहब आते तो वो क्या कहते? वो कहते,
बरखुरदार, ये गैस के चक्कर में हमारा गैस निकलती चली जा रही है। अरे हम तो इस महंगाई में लगता है हमारे प्राण ही निकल जाएंगे बरखुरदार, लेकिन हम क्या करें? शेर खान ने शादी नहीं की तो क्या हुआ, लेकिन खाना तो खाता है, मगर किसमें बना के खाए।
और सोचिए अब प्राण साहब के बाद अगर सुनील शेट्टी आते वो क्या कहते हैं?
ओए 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 ओए, गैस तुम भरवा लो, बहुत महंगी हो चुकी है, लेकिन इस गैस को मंगवाने के लिए अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं होंगे तो गैस फ्री में नहीं भरेगी।
और इसके बाद अगर आप सोचिए चलते चलते अगर अजय देवगन से मुलाकात होती तो अजय देवगन क्या कहते हैं?
हमें तो अपनों ने लूटा गैरों में का अदब था, हमें तो अपनों ने लूटा गैरों में का अदब था, और हमारी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था, और हम जा रहे थे गैस सिलेंडर भरवाने के लिए, मगर मेरे जेब में पैसे नहीं है, पैसे नहीं है, मैं क्या करूँ? और अब लगता है मुझे खाली हाथ ही जाना पड़ेगा।
और अब सोचिए इनके बाद अगर कोई बचते हैं तो बचते हैं धर्मेंद्र साहब। धर्मेंद्र साहब आते तो क्या बोलते हैं? बोलते हैं,
रामजादे, गैस इतनी महंगी कर दी है इन्होंने कि अब गैस और तेल से तो इंसान का तेल निकला जा रहा है, लेकिन मैं क्या करूं, मुझे तो बिना गैस भरवाए ही रहना पड़ेगा।
और अब उनको जैसे ही सनी देओल सुनते हैं, सनी देओल अपने पिताजी को क्या बोलते हैं? और पापा जी, और अगर आपको गैस भरवानी है तो आप टेंशन ना लें, मैं बीजेपी पार्टी से हूँ और मैं एक सांसद हूँ, सब्सिडी मिलती है हमें, और दिल्ली में तो हम लोगों को पाँच रुपए में खाना मिलता है, अपन को तो गैस भरवाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, सरकार अपन को इतने पैसे देती है और गैस भरवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपन को। तो दोस्तों ये कुछ बातें थी कुछ कलाकारों की आवाज़ में, और सच में देखा जाए महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, आम इंसान का तेल निकल चुका है। जो गैस सिलेंडर चार सौ रुपये में भरवाए जाते थे, आज इस सरकार में आठ सौ नौ सौ रुपये कीमत वसूली जा रही है। जो 2011, 12, 13 के आसपास 70 से 75 रुपए के आसपास पेट्रोल था, आज लोगों की हालत ख़राब हो रही है, सौ रुपये, एक सौ दस रुपये। हम जहां रहते हैं वहां पेट्रोल की कीमत एक सौ तेरह रुपये है।
और तो और हर एक चीज़ में, चाहे वो खाने वाला तेल हो जो साठ, सत्तर, अस्सी रुपए बिकता था, आज वो एक सौ अस्सी रुपये बिक रहा है। तो सोचिए, महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ रही है, लेकिन फिर भी कहते हैं ना कि प्रचार किए जा रहे हैं, प्रचार किए जा रहे हैं। धत तेरे की धिक्कार है ऐसे लोगों पे जो महंगाई को कंट्रोल नहीं कर रहे हैं और अपनी बड़वाई एकदम बताते चले जा रहे हैं। धिक्कार है, लानत है ऐसे लोगों पे, शर्म आनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।